हेलो नमस्कार दोस्तों, 18 जुलाई 2018 की the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम the Hindu के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं वो डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलते हैं आज की हमारी डिस्कशन की तरफ। तो एक बार नज़र देख लेते हैं कि कौन कौन से एडिटोरियल आज हम यहाँ पे डिस्कस है वो कर रहे हैं। ये यहाँ पे साइड में जो छोटा वाला आर्टिकल है ये है एक्चुअली इन्फ्लेशन को लेके कि अभी जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है उसके बारे में है कि अभी इंडिया में एक्चुअली इसके रेट है वो मतलब होलसेल प्राइस इंडेक्स है वो बढ़ गया है, उसके बारे में डिस्कस किया गया है। तो इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इसे हम कंप्लीटली डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी अच्छा ये आर्टिकल यहाँ पे हो जाता है। यहाँ पे जो आर्टिकल नीचे वाला ये आर्टिकल एक्चुअली पॉलिटिकल मोटिवेटेड हमारे लिए कुछ काम का नहीं है यहाँ पे फिलहाल। और ये यहाँ पे जो आर्टिकल है ये एक्चुअली नेल्सन मंडेला के बारे में है, जिनको एक्चुअली अफ्रीका का गांधी कहा जाता है। तो अभी उनकी 100वीं बर्थ एनिवर्सरी है, उसको लेके ये आर्टिकल आया है। तो इसमें कुछ पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो उनको हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे जो ये आर्टिकल है ये एक्चुअली ट्रम्प के बारे में है कि ट्रम्प और यूरोप के ऊपर भी क्या चल रहा है अभी, तो उसके बारे में यहाँ पे कुछ थोड़ा पॉइंट्स है वो बताए गए हैं। देखो वैसे तो इसके जो पॉइंट है वो हमने पहले डिस्कस कर लिए हैं, बट एक बार इसमें एक दो पॉइंट नहीं है तो उनको मैं यहीं पे आपको बता देता हूँ, तो आप उनके 2-3 पॉइंट्स के नोट्स वगैरह बना सकते हो। बाकी कुछ इसमें और ज़्यादा पॉइंट है वो काम के लिए नहीं है हमारे। तो बता देता हूँ कि इसमें किस किस तरह की बातें हैं, कौन कौन से पॉइंट यहाँ पे डिस्कस है वो किए गए हैं। बेसिकली देखो इसमें पहले ये बताया गया है कि यूएसए और ईयू मतलब आप बोल सकते हो यूरोप एक, इन दोनों के बीच में पहले रिलेशन बहुत अच्छे थे। देखा जाए तो 70 साल हो गए अभी आज़ादी के बाद, मतलब 1900 से आपको पता है कि 1947 के बाद से ही इनके रिलेशन और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गए थे, क्योंकि उससे थोड़ा पहले ही आपको पता है कि वर्ल्ड वॉर सेकंड खत्म हुआ था, तो उसके बाद यूरोप और एक्चुअली अमेरिका के रिलेशन लगातार बढ़ते गए। तो मतलब लगभग 70 साल से ज़्यादा ही टाइम होने हो गया इनको। तो राइटर थोड़ा थोड़ा बैकग्राउंड बता रहे हैं कि देखो स्टार्टिंग में क्या था, यूएसए और देखा जाए तो यूरोप के अंदर रिलेशन बहुत बढ़िया रहे थे। यूरोप ने काफ़ी सपोर्ट लिया था यूएसए का और यूएसए ने भी काफ़ी हेल्प वगैरह की थी, रिलेशन बहुत बढ़िया चल रहे थे। फिर यहाँ पे बताया जा रहा है कि आज के टाइम पे ट्रम्प का जो रवैया है वो कहीं ना कहीं यूएसए और जो यूरोप है इनके दोनों के रिलेशन को बिगाड़ रहा है, क्योंकि आज के टाइम पे जो ट्रम्प की जो अप्रोच है वो कहीं ना कहीं बिल्कुल सही नहीं सटीक बैठती है, तो यूरोप के साथ जो रिलेशन उनके लगातार बिगड़ते जा रहे हैं। तो थोड़ा यहाँ पे बताया गया है कि देखो जब वर्ल्ड वॉर सेकंड खत्म हुआ था तो उस टाइम पे देखा जाए तो यूएस की जो इकोनॉमी के बारे में बताया गया कि यूएस की इकोनॉमी के पास लगभग 70% सोना था पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड का। इसके साथ ही 48% जो इंडस्ट्री थी ऑल ओवर वर्ल्ड की वो अकेले यूएसए के पास थी। मतलब सीधी सी बात यह है कि यूएसए के पास बहुत सारा पैसा था। और जैसा आप जानते हो कि वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद हाल क्या हुआ था, वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद यूरोप की या ब्रिटेन की हालत वो माली हो गई थी, मतलब बहुत खस्ता हालत हो गई थी ब्रिटेन की। इसलिए ब्रिटेन की एक्चुअली यूएसए ने हेल्प भी की थी और उसके लिए एक प्लान आया था। बस वो प्लान आपको बेसिकली यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछ सकती है। देखो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जब भी हम एडिटोरियल डिस्कस करते हैं तो उसमें कुछ पॉइंट ऐसे आते हैं जो कि हमारे लिए प्रीलिम्स के नज़रिए से इंपॉर्टेंट है वो हो जाते हैं। तो कई बार क्या है कि हम जो Prelims Updater वाला वीडियो है उसमें कई बार वो पॉइंट्स रह जाते हैं, तो प्लीज़ आप उन जो पॉइंट्स को आते हैं इंपॉर्टेंट उनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि जैसा तो ऑलरेडी खैर मैं बता देता हूँ आपको कि ये वाला पॉइंट्स प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, बट फिर भी अगर आपको कोई पॉइंट लगता हो तो उसको आप अलग से नोट डाउन है वो कर सकते हो, क्योंकि कई बार एडिटोरियल में कोई पॉइंट्स है वो सुबह सुबह रह जाते हैं।
तो उस टाइम पे क्या था, एक प्लान आया था यूरोप को डेवलप करने के लिए, आप बोल सकते हो ब्रिटेन को, क्योंकि उस टाइम पे यूरोप के अंदर ब्रिटेन की ज़्यादा बोलबाली थी। तो उस दौरान एक प्लान आया था जिसका नाम था मार्शल। ये आपको ध्यान रखना है कि मार्शल जो प्लान था वो यूरोपियन रिकवरी प्लान के नाम से आया था, मतलब यूरोप को रिकवर करने के लिए, क्योंकि यूरोप है वो पूरा कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो गया था आपस में लड़ाई की वजह से, वर्ल्ड वॉर की वजह से। तो वो एक्चुअली यूएसए की हेल्प से था, तो उसमें $13 मिलियन की हेल्प वो यूएसए के द्वारा बेसिकली की गई थी। तो ये चीज़ हमारे लिए थोड़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे बन जाती है, हमें थोड़ा पता होना चाहिए। फिर देखो आज के टाइम पे क्या हो रहा है, जैसा वो तो आपको पता ही है कि यूएस और यूके के बीच में भी रिलेशन ठीक नहीं है, क्योंकि यूएस है वो लगातार एक तरीके से मतलब अपनी मनमर्जी करते हुए आ रहे हैं। अभी उन्होंने रिसेंटली नाटो को लेकर कहा कि भाई नाटो में हम कोई पैसा वैसा नहीं देने वाले, जबकि यूएसए ने ये नहीं सोचा कि भाई नाटो तो बनाया भी उसी ने तो था ना अपने फायदे के लिए। नाटो क्यों बनाया गया था? नाटो तो इसलिए बनाया गया था ना ताकि यूएसएसआर को डिसइंटीग्रेट है, यूएसएसआर को तोड़ा जा सके, इसलिए तो नाटो बनाया गया था। तो यूएसए ने खुद ने बनाया था, तो ऑब्वियसली यूएसए की जिम्मेदारी है कि भाई उसने लीड लिया तो उसी को पैसा देना होगा बेसिकली ज़्यादा। बट अभी यूएसए ने क्या कहा ट्रंप ने कि नहीं भाई सभी जो कंट्रीज है उनको अपनी पैसा वो बढ़ाना होगा नाटो के अंदर, तभी बात बनेगी। तो मतलब कहीं टाइम पे आज के टाइम पे जो ट्रंप है वो अमेरिका फर्स्ट या खुद ना खुद अपनी संकीर्ण सोच को रखते हुए अपने आप को आगे ले जाना चाहते हैं, तो उससे कहीं ना कहीं उसके मतलब यूएसए और जो यूरोप है उनके रिलेशन लगातार बिगड़ते हुए जा रहे हैं। देखो आज के टाइम पे देखा जाए तो यूरोप की खुद की माली हालत ही खराब हो रही है। क्यों? एक तो यूरोप के अंदर रिफ्यूजी या बोल सकते हो कि माइग्रेशन का बहुत बड़ा इशू हो रखा है, क्योंकि अफ्रीका से बहुत ज़्यादा माइग्रेंट वहाँ पे जा रहे हैं। एक तो सबसे बड़ा वहाँ पे यूरोप में इशू है वो ये है। दूसरा वहाँ पे इशू देखा जाए तो वो यहाँ पे इशू आता है, वो यहाँ पे आता है ब्रेक्जिट का, कि अभी देखो आपको पता है ब्रिटेन एग्जिट हुआ था, तो उसको लेकर भी बहुत बड़ा बवाल वहाँ पे सामने उठा हुआ है। तीसरी बात यह है कि देखो अभी जो इकोनॉमी की बात की जाए तो ईयू की या यूरोपियन यूनियन बोल सकते हो आप, या यूरोप की जो इकोनॉमी है वो भी ठीक ठाक नहीं है। तो मतलब यूरोप तो खुद ही फिलहाल तंगियों में गुजर रहा है, और ऐसे माहौल में अगर ट्रम्प जैसे ऐसे डिसीजन आएंगे या ट्रेड वॉर जैसे माहौल छिड़ेगा तो वो कहीं ना कहीं दोनों के रिलेशन के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो ये सबसे बड़ी इशू है, मतलब सबसे बड़ा सवाल है वो ट्रम्प के ऊपर खड़ा कर जाता है। फिर यहाँ पे एक रसिया का एंगल डिस्कस किया गया है, तो वो थोड़े पॉइंट आप उनको नोट डाउन कर सकते हो कि भाई रसिया एंगल क्या डिस्कस किया गया है यहाँ पे यूरोप और यूएसए के बीच में। देखो आपको पता है यूरोप और रसिया दोनों की रिलेशन ठीक ठाक नहीं है, मतलब उनकी ज़्यादा बनती नहीं है, यूरोप की बेसिकली बनती है यूएसए के साथ। इसीलिए हुआ क्या, अभी यूक्रेन के अंदर रेफरेंडम करवाया गया था। यूक्रेन एक कंट्री है, उसकी लोकेशन आप मैप में देख लेना। तो यूक्रेन एक कंट्री है, उसका एक पार्ट है क्रीमिया, तो उसमें एक्चुअली क्या किया था यूएसए सॉरी जो रसिया है उसने वहाँ पे रेफरेंडम करवाया, जनमत करवाया और उसको अपने अंडर ले लिया। तो जो यूरोपियन कंट्री बोल सकते हो आप या फिर जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, उन्होंने ये आरोप लगाया यूएसए रसिया के ऊपर कि भाई उन्होंने हड़प लिया है उसको, मतलब जो रेफरेंडम नहीं करवाया, जबरदस्ती रेफरेंडम करवाया गया है, दबाव होगा के थ्रू और ऐसे ऐसे हड़पा गया। ये सारा इशू सामने क्रिएट हुआ। इसके बाद में क्या हुआ, रसिया को अलग अलग थलग कर दिया गया, रसिया को G8 से निकाल दिया गया और G7 group है वो बना दिया गया। तो मतलब कहीं ना कहीं रसिया के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश है वो की गई थी। फिर यहाँ पे राइटर लास्ट में एक पॉइंट ये बता रहे हैं कि देखो रियल बात तो ये है कि जो यूरोपियन यूनियन आप बोल सकते हो या जो यूरोप है उसका सबसे बड़ा इशू रसिया नहीं है, उसका सबसे बड़ा इशू है अफ्रीकन माइग्रेंट्स। तो अफ्रीकन माइग्रेंट्स यूरोप की बड़ी प्रॉब्लम है, तो इसलिए उसके ऊपर ज़्यादा फोकस वो करना चाहिए और जो रिलेशंस हैं उनको भी ज़्यादा फोकस दे के आगे चलना चाहिए। ये बेसिकली इस आर्टिकल में पॉइंट्स वगैरह हैं। तो कुछ पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। खैर बाकी तो पॉइंट हमने ऑलरेडी यहाँ पे पहले आर्टिकल में डिस्कस वो किए हुए हैं। तो दो चार पॉइंट्स है जो रसिया का एंगल था वो आप थोड़ा यूज कर सकते हो कि यूरोप के अंदर जो प्रॉब्लम है वो माइग्रेंट्स की है, अफ्रीकन माइग्रेंट्स की, ना कि रसिया की ज़्यादा प्रॉब्लम है। रसिया से कोई खतरा नहीं है इतना जितना कि माइग्रेंट्स का वहाँ पे हो रहा है। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल। अब यहाँ पे चलते हैं इस आर्टिकल में। ये जो आर्टिकल है ये एक्चुअली आज इंटरव्यू है, ये इंटरव्यू है एक्चुअली यूएसए को लेके और इंडिया को लेके। तो इसमें कुछ पॉइंट्स है वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, काफ़ी अच्छे पॉइंट यहाँ पे हो जाते हैं। फिर यहाँ पे आता है नीचे ये आर्टिकल। ये जो आर्टिकल है ये एक्चुअली है गोवा के बारे में, तो इसके बारे में थोड़ा हम डिस्कस करेंगे। दो चार पॉइंट ही बस, आप नोट्स खैर मत बनाना, आपको बताता हूँ कि कंटेक्स्ट यहाँ पे क्या है। कंटेक्स्ट ये है कि देखो गोवा गवर्नमेंट ने भी रिसेंटली डिसीजन ये लिया, आपको पता है कि गोवा यूनियन टेरिटरी भी है और वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पैसा है वो एक्चुअली सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से दिया भी जाता है। तो अभी वहाँ पे हो क्या रहा था, अभी वहाँ पे रिसेंटली हाल ये हो रहे थे कि जो लोग वहाँ पे बियर वगैरह घूमने जाते, बियर वगैरह पीते थे, तो उनकी बोतलों की वजह से वहाँ पे पोल्यूशन बहुत हो रहा था, क्योंकि बोतलें हैं लोग तोड़ फोड़ के फेंक देते थे इधर उधर, तो जिससे लोगों को काफ़ी इंजरी है वो हो रही थी। तो ये इशू सामने आया। मतलब सीधी सी बात यह है कि वहाँ पे मैनेजमेंट ढंग से काम नहीं कर रहा था बोतलों वगैरह के लिए, इसीलिए वहाँ की गवर्नमेंट डिसीजन लिया कि भाई वहाँ पे जो बियर की बोतलें उनको बैन कर दिया गया कि बियर की बोतलें यूज़ है वो नहीं की जाएंगी। तो राइटर उसको बोल रहे हैं कि देखो बैन करने से कोई सोल्यूशन नहीं है, इसके लिए जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल है उनको हमें स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। गवर्नमेंट की वहाँ पे जिम्मेदारी बन जाती है प्रशासन की कि भाई वहाँ पे जिस तरीके का मैनेजमेंट है उसको और ज़्यादा बढ़ाया जाए और वहाँ पे एक तरीके से निगरानी वगैरह वो की जाए और जिस तरह के बोतलों वगैरह का जो इशू है उसको सोल्व किया जाए। क्योंकि देखो अगर वहाँ पे जो टूरिस्ट वगैरह जा रहे हैं तो उनके लिए तो प्रॉपर जगह होनी चाहिए कचरा वगैरह रखने के लिए, डस्टबिन वगैरह होने चाहिए कि वहाँ पे वो बोतलें वगैरह फेंके, या फिर जो एक अच्छा सोल्यूशन दिया गया यहाँ पे कि जो भी कंपनी वहाँ पे बियर सप्लाई करती है उसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए कि भाई वो ही बोतलों को कलेक्ट करे। क्योंकि देखो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बियर्स वगैरह भेजी जाती हैं, तो ऑब्वियसली वो कंपनी अगर उन बोतलों को कलेक्ट करेगी और फिर उनको अगर सही ठिकाने लगाती है या फिर उनको रिसाइकिल या रीयूज़ करती है तो कहीं ना कहीं कंपनी के लिए भी फ़ायदा है और जो कचरा है वो भी जनरेट नहीं होगा। अदरवाइज क्या होता है कि बोतलें इधर उधर टकरा के टूट जाती हैं और फिर उसके जो ग्लास होता है टूटा हुआ वो कहीं ना कहीं इंजरी के कारण है वो बन जाता है। तो इसीलिए राइटर के द्वारा ये सजेशन दिया जाता है कि देखो गवर्नमेंट को स्टेप लेना चाहिए, क्योंकि देखो गोवा ये चाहता है कि 2020 तक कंप्लीट पोल्यूशन फ्री या बोल सकते हो कि वहाँ पे इस तरीके के जो प्रदूषण है उसको कहीं ना कहीं खत्म किया जा सके, 2020 तक उन्हें स्टेप उठाना है, इसलिए उनके द्वारा ये डिसीजन है या निर्णय वो लिया गया था। तो थोड़ा हमें पता होना चाहिए कि भाई क्या चल रहा है। अब हम चलते हैं हमारी डिस्कशन की तरफ। सबसे पहले आज हम डिस्कस करेंगे इंडिया को लेकर जो आर्टिकल है होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन को लेकर। तो यहाँ पे देखो हमें इकोनॉमी के नजरिए से तीन चार चीज़ें हैं वो काफ़ी अच्छे से डिस्कस करनी होंगी। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन है क्या। इसके बाद में हमें दो तीन तरह के इन्फ्लेशन और हैं उनको हम एक एक करके यहाँ पे डिस्कस है वो करेंगे।
अभी देखो कंटेक्स्ट ये है कि रिसेंटली देखा जाए तो होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन जो इंडेक्स है वो पिछले 54 महीनों से हाईएस्ट पे पहुंच गया है। अभी जो होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन है उसकी रेट है 5.77%। और आपको पता है आरबीआई की गाइडलाइन क्या है? आरबीआई की गाइडलाइन बेसिकली है कि 2 से 6% के बीच में रखना है, मतलब 2% से तो कम नहीं होना चाहिए इन्फ्लेशन और 6% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। खैर वो अलग बात है कि आरबीआई आज के टाइम पे होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन को इंडेक्स नहीं करती है, वो आजकल फोकस करती है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को। तो वो एक अलग बात है क्योंकि आज के टाइम पे कंज्यूमर के ऊपर ज़्यादा फोकस वो किया जाता है, क्योंकि देखो होलसेल की जो प्राइस होती है वो कंज्यूमर के लिए कोई फायदे की नहीं होती है। भाई जो चीज़ आप होलसेल में ले रहे हो, आप बोल सकते हो कि एक तरीके से होलसेल मार्केट में अगर कोई भी चीज़ ली जा रही है थोक के अंदर, तो उसका कस्टमर थोड़ी इफेक्ट पड़ता है। कस्टमर को तो डेली लाइफ में जो चीज़ जिस रेट पे मिल रही है वो उसके लिए इंपॉर्टेंट होता है ना। तो इसीलिए आज के टाइम पे आरबीआई है वो इन्फ्लेशन को चेक करने के लिए कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को फोकस करती है, मतलब कंज्यूमर को किस रेट पे चीज़ें वगैरह मिल रही हैं उसको आधार पर प्राइस इंडेक्स है उसको यूज है वो किया जाता है आरबीआई की द्वारा। जैसा हम जानते हैं कि इन्फ्लेशन के लिए जो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी है वो रिस्पॉन्सिबल है। मॉनेटरी पॉलिसी में कितने मेंबर होते हैं वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, कौन कौन इसमें होते हैं ये आपको कंप्लीट यहाँ पे बताना है। तो ये मेन बात यहाँ पे आ गई है। अब हम चलते हैं आगे। आगे देखो यहाँ पे दो चीज़ें और हैं, एक तो होती है जीडीपी नॉर्मल ईयर और एक होती है जीडीपी आती है एक जीडीपी। तो हम उनको देखते हैं। देखो जीडीपी होती क्या है सबसे पहले तो वही देख लें। जीडीपी का मतलब ये है कि भाई एक कंट्री या कोई भी जगह ले लो, उसका पर्टिकुलर जो फिजिकल एरिया है उस एरिया के अंदर जितनी भी गुड्स और सर्विस हो रही हैं उनकी फाइनल वैल्यू, मतलब ऐसा नहीं है कि बीच में उनको ऐड कर लो, उनके फाइनल वैल्यू को अगर आप कर दोगे तो जीडीपी आ जाएगी। मतलब इंडिया की टेरिटरी के अंदर कितनी भी चीज़ें प्रोड्यूस हो रही हैं, जितनी भी सर्विस आ रही है, उनकी अगर जो फाइनल कॉस्ट देखोगे आप वो हो जाएगी इंडिया की जीडीपी। बेसिकली है एक साल के लिए काउंट है वो करते हैं। तो ये तो आ गई हमें जीडीपी समझ में। अब जीडीपी की बात करें तो ये भी दो तरह की होती है, एक तो होती है रियल जीडीपी और एक होती है नॉमिनल जीडीपी। रियल जीडीपी और नॉमिनल में डिफरेंस क्या है? देखो रियल जीडीपी में मतलब ये है कि उस पर इन्फ्लेशन का इफेक्ट नहीं देखा जाता। जैसे आपको एग्जाम्पल बताता हूँ, आज ये मान लो कि हम बिस्किट का एग्जाम्पल लेते हैं, पार्ले जी का बिस्किट है, आज भी वो 5 रुपये का आ रहा है और आपको पता है काफ़ी लंबे टाइम से बचपन से वो 5 रुपये का देखा जा रहा है। तो मतलब पहले खैर वो अलग बात है कि उसमें बिस्किट ज़्यादा थे और आज उसमें उन्होंने क्वांटिटी कम कर दी। तो ये क्या देखोगे आप एक तरीके से अगर वो बिस्किट की उतनी क्वांटिटी रखते तो वो क्या करते, आज उसमें उसकी प्राइस बढ़ाते थे। स्टार्टिंग में 5 थी आज से 10 साल पहले ये मानो, तो आज उसकी वो प्राइस 6 या 7 रुपये कर देते हैं। तो वो क्या हुआ, मतलब धीरे धीरे इन्फ्लेशन बढ़ रही है, इसका इफेक्ट उन्होंने काउंट कर दिया तो वो तो हो जाएगा इन्फ्लेशन का इफेक्ट। अगर देखा जाए कि पहले भी 5 थी और आज भी 5 थी तो वो हो जाएगी रियल, मतलब महंगाई का जो इफेक्ट है अगर उसको हम हटा दें और फिर जीडीपी को काउंट करें तो वो हो जाएगी रियल जीडीपी, ठीक है। इसके बाद में क्या नॉमिनल जीडीपी बात, नॉमिनल जीडीपी की बात ये होती है कि भाई इन्फ्लेशन का जो इफेक्ट है अगर हम उसको काउंट करके चलें तो वो हो जाएगी नॉमिनल जीडीपी। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बिस्किट की रेट आज ये मान लो 5 रुपये है और कल या अगले 2 साल बाद उसकी 6 रुपये हो जाती है, तो मतलब उसमें इन्फ्लेशन का इफेक्ट है वो काउंट किया गया है, तो वो हो जाएगी यहाँ पे नॉमिनल जीडीपी। ये एक्चुअली आपको बेसिकली समझने के मैंने यहाँ पे बताया, मतलब सीधा आप ऐसे याद रख सकते हो कि रियल जीडीपी का मतलब ये होता है कि भाई उसमें इन्फ्लेशन का कोई इफेक्ट नहीं होता, मतलब महंगाई को उसमें काउंट नहीं करते, महंगाई का इफेक्ट उसमें नहीं देखते हैं।
और नॉमिनल जीडीपी का मतलब ये होता है कि उसमें महंगाई को काउंट किया जाता है कि भाई इस साल महंगाई वगैरह क्या रही है उसके बेसिस पे। बस ये दो चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान है वो रखनी है। अब यहाँ पे एक वर्ड और आता है, वो आता है जीडीपी डिफ्लेटर। जीडीपी डिफ्लेटर का मतलब ये होता है कि भाई इंडिया में जो चीज़ें, जो सामान है उसका जो प्राइस का लेवल है वो कहते हैं, लेवल ऑफ प्राइस है, उसको चेक करने के लिए जीडीपी डिफ्लेटर का यूज है वो किया जाता है। तो ये कैसे काउंट करते हैं? ये इस प्रकार काउंट करते हैं कि nominal GDP divided by real GDP into 100। अगर नॉमिनल जीडीपी ज़्यादा है इसका मतलब क्या हो जाएगा, जो प्राइस का लेवल है वो ज़्यादा है, मतलब चीज़ें महंगी है। नॉमिनल जीडीपी का मतलब क्या है? नॉमिनल जीडीपी का मतलब है कि इन्फ्लेशन उसमें इंक्लूड की गई है। सीधा मतलब आप समझो कि महंगाई बढ़ गई, इसका मतलब क्या हुआ कि जो प्राइस का लेवल है चीज़ों का वो भी बढ़ गया। सीधी सी आप ऐसे समझ सकते हो। और अगर बात करेंगे कि नॉमिनल जीडीपी कम हो जाएगी तो उसका मतलब क्या हो जाएगा, जो चीज़ों की रेट है, चीज़ों का लेवल है, जो उनकी प्राइस का लेवल है वो भी कम हो जाएगा। तो वो होता है जीडीपी डिफ्लेटर। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जीडीपी डिफ्लेटर कैसे काउंट करते हैं और जीडीपी होती क्या है, रियल जीडीपी क्या होती है, नॉमिनल जीडीपी क्या होती है। रियल का मतलब महंगाई को काउंट नहीं किया गया है, नॉमिनल का मतलब उसमें महंगाई को इंक्लूड है वो किया गया है। तो ये आपको ध्यान है वो रखनी है। अब देखो महंगाई बढ़ती क्यों है, इसके पीछे रीजन फाइंड आउट करते हैं। बेसिकली इसका कोई एक रीजन नहीं होता, बहुत से रीजन होते हैं। जैसे एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि ग्लोबलाइजेशन के टाइम है आज का, तो अगर ऐसे माहौल में क्रूड ऑयल की प्राइसें बढ़ रही हैं तो आपको पता है ऑब्वियसली हर चीज़ें महंगी होने वाली है। क्रूड ऑयल बढ़ा मतलब इंडिया का खर्चा बढ़ेगा, इंडिया का ट्रांसपोर्ट का खर्चा बढ़ेगा, तो चीज़ें महंगी होगी ऑब्वियसली। तो मतलब सीधा सीधा कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी वो बढ़ेगी, और इकोनॉमी सॉरी बढ़ेगी क्या मतलब हमारा जो खर्चा बढ़ जाएगा और महंगाई बढ़ेगी। और आज के टाइम पे आपको पता है कि क्रूड ऑयल की डिमांड है वो लगातार बढ़ रही है, इसी के साथ साथ क्रूड ऑयल की सप्लाई कम हो रही है, तो कहीं ना कहीं महंगाई बढ़ रही है। तो ऑल ओवर वर्ल्ड में महंगाई बढ़ रही है, ऑयल के दाम बढ़ रहे हैं, तो इंडिया में भी दाम वो बढ़ रहे हैं। फिर बात आती है टॉप। टॉप का मतलब यहाँ पे टमाटर, आलू और प्याज। तो टमाटर आलू प्याज की बात यहाँ पे हम करें तो देखो टमाटर आलू प्याज की क्या सीन होता है, इनकी महंगाई की रेट कुछ पता नहीं होता है। अगर प्रोडक्शन अच्छा हुआ तो रेट बढ़ जाती है, कभी कम हो जाती है, इनका इफेक्ट बहुत जल्दी पड़ता है। जैसे कि आप देख सकते थे आज के टाइम पे टमाटर खैर फिर भी ठीक ठाक है, पहले टमाटर के रेट सडनली बढ़ गए थे, प्याज के मतलब इनकी चेंज तो टमाटर हुआ, आलू हुआ, प्याज हुआ, इनकी रेटें बहुत जल्दी चेंज है वो होती रहती हैं, काफ़ी इनकी रेट में वोलेटिलिटी होती है, इसलिए इनकी प्राइस को भी एक तरह सेंसिटिव माना जाता है कि आज के टाइम पर अगर इनकी प्राइस बढ़ रही है तो इनका भी इफेक्ट है वो बहुत जल्दी आता है। अब हम बात करते हैं आगे। आगे बात एक पॉइंट और आता है यहाँ पे, वो होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स। भाई होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या होता है? होलसेल प्राइस इंडेक्स की बात यह है कि देखो इसके अंदर हर चीज़ों का अलग अलग वेटेज होता है। मतलब होलसेल प्राइस इंडेक्स है उसके अंदर फ्यूल को भी काउंट किया जाता है, भाई फ्यूल का कितना इफेक्ट पड़ेगा, इसके साथ प्राइमरी गुड्स हैं उनका कितना इफेक्ट पड़ेगा, और मैन्युफैक्चर जो चीज़ है इनका कितना इफेक्ट है वो पड़ेगा। देखो कोई भी चीज़ अगर कंपनी से प्रोड्यूस की जा रही है तो उसमें प्राइमरी गुड्स भी यूज होने वाले हैं, फ्यूल भी यूज होने वाला है, और मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट है वो तो ऑब्वियसली उसमें इंक्लूड हो ही हो रहे हैं। तो प्राइमरी गुड्स की बात करें तो मतलब रॉ मटेरियल हो गया। तो जो होलसेल प्राइस इंडेक्स होता है ये आपको प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बता देता हूँ। होलसेल प्राइस इंडेक्स में क्या होता है, जो प्राइमरी गुड्स या जो रॉ मटेरियल होते हैं इनका वेटेज कितना होता है वो पता होना चाहिए। इनका वेटेज होता है लगभग 20.12% के आसपास, ये मोटा मोटा आपको ध्यान रखना है।
फ्यूल का वेटेज करें तो वो होता है लगभग 14% के आसपास। बस आपको पूरा एग्जैक्टली नहीं रटना है, बस थोड़ा ध्यान होना चाहिए कि भाई फ्यूल का सबसे कम है, प्राइमरी जो गुड्स है जो मटेरियल है उनका वेटेज थोड़ा ज़्यादा होता है और मैन्युफैक्चर चीज़ें हैं उनका वेटेज बहुत ज़्यादा होता है। तो ये आपको ध्यान रखना कि बेसिकली किनका वेटेज ज़्यादा कम होता है, यूपीएससी के बारे में भी पूछ है वो लेती है। अब यहाँ पे एक तरह की महंगाई और आती है, वो आती है हेडलाइन इन्फ्लेशन और कोर इन्फ्लेशन। ये दोनों भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। हेडलाइन इन्फ्लेशन या हेडलाइन महंगाई और कोर महंगाई क्या है वो देखते हैं। देखो हेडलाइन महंगाई का मतलब ये है कि फूड और जो एनर्जी या जो ऑयल वाली चीज़ें हैं ना, अगर इनकी महंगाई को हम काउंट कर देते हैं तो वो होती है हेडलाइन इन्फ्लेशन। देखो आपको पता है कि तेल वगैरह की जैसे प्राइस वो काफ़ी जल्दी चेंज होती रहती है, जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया ना कि आलू प्याज टमाटर की चीज़ें रेट है वो चेंज होती रहती हैं बहुत जल्दी, उसी तरीके से तेल वगैरह हुआ या डेली खाने पीने की चीज़ हुई, इनकी चीज़ रेट बहुत महंगी या बहुत जल्दी वेरी करती हैं। 2 दिन अगर दूध की सप्लाई नहीं हुई तो दूध की रेट बढ़ जाती है सिटी वगैरह में, तो वो वाला सीन यहाँ पे आप यूज है वो कर सकते हो। तो मतलब हेडलाइन इन्फ्लेशन का मतलब ये हो गया कि जो ऑयल वगैरह की महंगाई होगी, एनर्जी वाली जो महंगाई होगी या फिर फूड वाली जो महंगाई अगर ऐड कर दोगे तो वो होगी हेडलाइन। और कोर इन्फ्लेशन का मतलब ये हो गया कि जो ऑयल वाली महंगाई को आप माइनस कर दोगे, मतलब फूड और एनर्जी वाली महंगाई को आप माइनस कर दोगे तो जो कोर इन्फ्लेशन है वो काउंट हो जाएगी। अब बात करें हम कोर इन्फ्लेशन और हेडलाइन इन्फ्लेशन में कौन ज़्यादा स्टेबल होती है, तो देखो इसमें क्या है, महंगाई का इफेक्ट कम है क्योंकि इसमें ऑयल वगैरह को उनको इंक्लूड नहीं किया गया है, तो जितनी कम चीज़ें होगी मतलब उस पर इफेक्ट बहुत कम होगा। तो मतलब क्या होगा कि जो कोर इन्फ्लेशन है वो ज़्यादा स्टेबल होता है, ये सेंसिटिव कम होता है, और हेडलाइन इन्फ्लेशन बहुत जल्दी सेंसिटिव होता है, इसकी रेटें बहुत जल्दी अप डाउन होती रहती हैं क्योंकि जैसे ऑयल की डिमांड बढ़ गई तो ऑब्वियसली इसकी रेट इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, ऑयल की रेट कम होगी तो नीचे गिर जाएगा। तो ये वाला सीन यहाँ पे होता है। तो ऐसे आप इसको याद है वो कर सकते हो। तो बेसिकली इस आर्टिकल में ये कुछ पॉइंट्स थे जो हमने यहाँ पे डिस्कस है वो किए हैं। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में बेझिझक पूछ सकते हो। नेक्स्ट जो आर्टिकल है यहाँ पे वो है नेल्सन मंडेला को लेके। देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है वो यूपीएससी जैसे कि गांधी जी के ऊपर पूछती थी, बेसिकली वही क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है कि भाई जिस तरीके से गांधी जी के आइडिया थे वो उस टाइम तो रिलेवेंट थे, तो क्या आज के टाइम पे रिलेवेंट है या नहीं है। तो वही बात यहाँ पे पूछ सकती है कि नेल्सन मंडेला साहब के आइडिया थे आज के टाइम पे रिलेवेंट है या नहीं है। तो बेसिकली भाई आज के टाइम भी उनके आइडिया है वो रिलेवेंट है। क्यों? क्योंकि प्रॉब्लम आज के टाइम पे कम नहीं है। पहले के टाइम पे प्रॉब्लम दूसरे टाइप की थी, प्रॉब्लम आज भी कुछ उसी टाइप की आप एक तरीके से कह सकते हो। देखो आज के टाइम पे करप्शन बढ़ चुका है, इसके साथ या बेरोजगारी है वो बढ़ रही है, इसका डिस्क्रिमिनेशन है वो भी कहीं ना कहीं बढ़ रहा है, बट जो डिस्क्रिमिनेशन है वो भी कहीं ना कहीं बढ़ रहा है, और जो पॉलिटिकल आप बोल सकते हो कि इंटरफेरेंस है वो भी कहीं ना कहीं ज़्यादा इफेक्टेड है वो हो रहा है। तो ऐसे माहौल में जो नेल्सन मंडेला के जो आइडियाज़ थे, जो कि गांधीवादी आइडियोलॉजी की आप बोल सकते हो एक्चुअली, उन्हीं आइडिया को ये आज के टाइम पे भी यूज़ है वो कह सकता है। क्योंकि नेल्सन मंडेला ने अफ्रीका के लिए, साउथ अफ्रीका के लिए बहुत अच्छे स्टेप है वो उठाए थे, इसीलिए इनको अफ्रीकन गांधी के नाम से भी जाना जाता है। और अभी उनकी 100वीं बर्थ एनिवर्सरी है तो उसको लेके आर्टिकल है वो है। देखो उन्होंने सबसे अच्छे स्टेप क्या उठाए थे, एक तो उन्होंने ब्लैक व्हाइट का इशू है उसको सोल्व करने के लिए बहुत लेवल पे उन्होंने लड़ाई है वो की थी, क्योंकि साउथ अफ्रीका में ब्लैक और व्हाइट को लेकर भेदभाव बहुत ज़्यादा था। इवन उनके रहने के लिए, ट्रेवल करने के लिए हॉस्पिटल का सब ब्लैक और व्हाइट लोगों के लिए अलग होते थे, काले लोगों के लिए अलग, व्हाइट लोगों के लिए अलग, ऐसा सीन था। इसका मतलब रंग भेद की नीति बहुत ज़्यादा थी, तो उसका उन्होंने काफ़ी पुरजोर से विरोध है वो क्या था। दूसरी बात यह है कि साउथ अफ्रीका के अंदर डेमोक्रेसी स्टेबल डेमोक्रेसी लाने में या वहाँ पे डेमोक्रेसी स्टेब्लिश करने में नेल्सन मंडेला का काफ़ी अहम रोल था। तो ये चीज़ भी हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है। और वहाँ पे पॉलिटिकल लीडर के तौर पे उन्होंने काम है वो किया। तो ऑल ओवर इनका कुछ पॉइंट्स है, इनका हम यूज़ है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो आया है इंडिया यूएसए रिलेशन को लेके। ये बेसिकली इंटरव्यू है निशा बसवाल के साथ, जो कि actually US India business council के प्रेसिडेंट हैं। तो उसको लेके अभी इंटरव्यू है हुआ है, मतलब उनके साथ इंटरव्यू है the Hindu का निशा बसवाल के साथ, तो उसको लेके आर्टिकल में कुछ पॉइंट है वो डिस्कस किया गया है। बेसिकली ट्रेड के बारे में यहाँ पे कुछ पॉइंट है वो डिस्कस है वो किए गए हैं। तो यहाँ पे बेसिकली एक तो ट्रेड वॉर के बारे में डिस्कस किया गया है कि भाई ट्रेड वॉर को लेके क्या स्टेप वगैरह उठाने की, तो उसको लेके यहाँ पे पॉइंट्स आए हैं। तो ट्रेड वॉर आपको पता है कि आज के टाइम पे यूएसए ने जो स्टील और एल्यूमिनियम के जो इंपोर्ट के ऊपर जो ट्रेड वॉर स्टार्ट किया है वो काफ़ी खतरनाक साबित होता हुआ जा रहा है। और ऐसा नहीं है कि वो यूएसए को फायदा दे रहा है, सभी कंट्रीज के लिए उससे नुकसान है वो हो रहा है। टेरिफ और नॉन टेरिफ बैरियर के बारे में हमने काफ़ी बार डिस्कस किया है, तो ये आपको पता होना चाहिए। देखो टेरिफ बैरियर वो होते हैं जैसे डायरेक्टली रेट बढ़ा देना कि हाँ भाई जो इंडिया से जो स्टील आ रहा है यूएसए में उस पर 5% टेरिफ बैरियर लगा दिया, 5% उसकी रेट बढ़ा दी, टैक्स बढ़ा दिया, वो तो हो गया tariff barrier. Non tariff barrier क्या हुआ, यूएसए ने कह दिया कि नहीं भाई हम एक्चुअली इंडिया से वही स्टील खरीदेंगे जो कि 20 साल से ऊपर के यूथ है उनके द्वारा बनाया जाएगा। मतलब ऐसे कि बेतुके बहाने देना या कह देना कि नहीं जो इंडिया का स्टील है वो हमारी क्वालिटी के लिए सही नहीं है, हमारे स्टैंडर्ड के मुताबिक नहीं है, इसलिए हम उसको यूज़ नहीं कर रहे, उसमें चाइल्ड लेबर का यूज़ किया हुआ है इसलिए हम उसको यूज़ नहीं कर रहे। तो ऐसे जो बहाने टाइप के हो गए, मतलब कोई नॉन इधर उधर से बातें घुमा के करने वाला काम हो गया, वो हो गया यहाँ पे नॉन टेरिफ बैरियर। अब बात करें स्टील और एल्यूमिनियम के ऊपर, अभी उन्होंने आपको पता है कि ट्रेड वॉर है वो स्टार्ट कर दिया है। इससे जापान को, चाइना को, इंडिया को और यूरोपियन बाकी और कंट्रीज को भी नुकसान है वो हो रहा है। फिर यहाँ पे बात आती है इंडिया के नजर से देखें तो यहाँ पे H1B visa का इशू है वो था, तो उसको लेके इनसे कुछ डिस्कस किया गया, तो वो कुछ यहाँ पे पॉइंट ज़्यादा खास है वो नहीं है। 2+2 डायलॉग को लेके इशू था, तो अभी उसको लेके भी यूएसए ने कुछ क्लियरिटी नहीं की, तो उसका विवाद को लेके भी यहाँ पे बातें डिस्कस है। कुछ ज़्यादा पॉइंट इसमें दिए गए नहीं है, बस आपको बता दें कि यहाँ पे चला क्या है। रसिया का एंगल डिस्कस किया गया कि भाई देखो इंडिया की खुद की पॉलिसी है, इंडिया की अपनी मर्जी है, इंडिया एक सोवरेन कंट्री है कि वो किसके साथ कैसे रिलेशन रखें, इसमें यूएसए को कोई भी हस्तक्षेप करने की जरूरत है वो नहीं है। ईरान एंगल की बात की जा रही है कि यूएसए ने कहा कि भाई ईरान के साथ इंडिया को रिलेशन वो कम करने है, बट ईरान इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, चाहे सेंट्रल एशिया की कनेक्टिविटी के लिए हो चाहे एनर्जी सिक्योरिटी के लिए हो, इसलिए इंडिया ईरान के साथ रिलेशन अपने रखेगा। बात की जाए रसिया की, तो रसिया के साथ भी अपने इंडिया रिलेशन खराब नहीं करेगा, क्योंकि रसिया इंडिया का बहुत पुराना साथी है और इंडिया के और रसिया के डिफेंस रिलेशन बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो ये इस आर्टिकल में कंप्लीट डायमेंशन है वो यहाँ पे दी गई है। तो ये तो थी आज की हमारी डिस्कशन। फिलहाल की डिस्कशन में बेसिकली इतना ही है, और जो पीडीएफ है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा और कमेंट बॉक्स में लिंक है, वहां से आप डाउनलोड है वो कर सकते हो। तो thank you very much for discussion.